हेलो फ्रेंड तो आज है दिन वही है, बस व्लॉग नया है। और इस टाइम ना मैं पानी लाने जा रही हूँ। थोड़ा सा पानी ना यहाँ देखिए इसमें हस्बैंड ड्यूटी जा रहे हैं क्योंकि इन्हें जाना है शिफ्ट पे और मैं रहूँगी आज यहीं पीछे पानी ले आऊँगी। और यहाँ तक ना गाड़ी में जाऊँगी क्यों थोड़ा सा आगे है इसलिए मैं पानी यहाँ से ले आऊँगी नाड़ू से और फिर वापस चले जाऊँगी। मैं और रौनक होंगे आज वहाँ पे। तो पानी तो ताज़ा ही पीना पड़ता है, वो बासी पानी होगा। चलिए आज आप लोगों के साथ भी शेयर करती हूँ यहाँ का नाड़ू।
तो बस यहाँ से हम चल पड़ेंगे पानी लाने नीचे। हस्बैंड को बोल रही थी कि आप चले जाओ क्योंकि शाम के पाँच बज चुके थे, लेकिन उन्हें लगा कि कहीं यहाँ पे देखिए कितनी झाड़ी है, यहाँ पे ना उनको डर लग गया कहीं टाइगर वगैरह ना आ जाए, लेपर्ड आ जाते हैं हम लोगों के इधर। तो फटाफट से थोड़ा सा है ये छोटा सा पाँच लीटर का, इसमें मैं पानी भर दूँगी, ताज़ा पानी। तो ये चश्मे का ही पानी है और बहुत अच्छा होता है, मीठा टेस्टी सा पानी। तो यहाँ से मैं पानी लेके जाऊँगी और हस्बैंड फिर वापस चले जाएँगे, लेकिन मुझे छोड़ देंगे। थोड़ा सा है, ज़्यादा दूर भी नहीं है। यहाँ देखिए, यहाँ से निकल रहा है ये पानी और पीछे से आ रहा है, यहाँ से सप्लाई गई है कंडा गाँव के लिए। और ये है हस्बैंड यहाँ पे।
हेलो।
तो देखिए, मैं पहुँच गई हूँ वापस। बस थोड़ा सा ही आगे है, पैदल आती तो इतनी जल्दी नहीं पहुँच पाती क्योंकि मम्मी, पापा, दीदी वगैरह अभी पीछे मेरे रूम में ही थे। उनको लेने जो है जीजा जी आने थे तो लेट हो गए थे और सामने का व्यू है कुछ इस तरह से और हस्बैंड को ना उधर उस साइड को जाना है जहाँ पे आपको बर्फ़ की पहाड़ियाँ दिख रही है। एक डेढ़ घंटा लग जाता है झाकड़ी के लिए यहाँ से। थोड़ी देर रेस्ट करेंगे, खाना वाना अपने साथ लेके गए हैं और फिर उसके बाद वो चले जाएँगे अपनी शिफ्ट पे। तो मैं भी यहाँ से अब ऊपर चल पड़ूँगी। और देखिए मम्मी और दीदी भी चल पड़े हैं। पापा पहले निकल गए थे क्योंकि जीजा जी है, इनको लेने आ गए हैं अपनी गाड़ी लेकर। तो मैं और रौनक इसीलिए नहीं गए क्योंकि साढ़े पाँच हो गए हैं। आगे ना एक जगह बान का जंगल जैसा है, वहाँ पे भी मुझे डर लगता है। पता नहीं क्यों मुझे डर लग जाता है, खासकर लेपर्ड वगैरह से, बाकी ऐसे डर नहीं लगता है। और ये देखिए कितना सुंदर सा चाँद निकल आए, आया है। तो खाना बचा हुआ है, आज हम यही रह जाएँगे, मुझे नहीं लगता ऐसे डर।
सब चले गए हैं, आज मैं और रौनक यहाँ रह गई हैं। अंदर जा बेटा, ठंड लग रही है, बिस्तर में घुस जा। अंदर मेरा छोटा सा घर। यहाँ पे चले गए हैं वापस।
और मेरी वॉच भी आ गई होगी।
क्या हुआ?
पापा को मैसेज आ गया था कि वॉच आ गई है
रौनक ने ऑनलाइन शॉपिंग की है, फिर दिखाएँगे जब वो आएगी।
हाँ? आ चुकी है ना? अब वो पापा ने ले लिया।
हम्म। हाँ जी तो रौनक की आई है उसके पापा की वीडियो। रौनक वीडियो देख रहा है, रौनक के पापा ने उसे वीडियो भेजी है क्योंकि रौनक के लिए वॉच आ गई है जो ऑनलाइन मंगवाई थी। और शाम के अभी ना कितने बजे हैं? पूरे साढ़े सात हो गए हैं और हम लोग अब करेंगे डिनर। डिनर में मैंने तो चाय बनाई है, रौनक को दाल दे दूँगी जो बची है, फुलके बनाए हैं मैंने।
इनको बॉयल का प्लेन अच्छा लगता है।
ये है यहाँ पे दूसरा दिन, रौनक के हेयर कट हो रहे हैं। तो ये सुनील इसको हमने बुला दिया था यहाँ पे और मैं कपड़े वगैरह भी यहीं पे ही धो लूँगी। फिर शाम के टाइम हम यहाँ से नीचे चले जाएँगे। इसके आगे जो है मैंने वीडियो नहीं बनाई है क्योंकि मुझे आप लोगों के साथ करनी है बहुत सारी बातें जो मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी बाद में। तो थोड़ा सा आप यहाँ पे व्यूज़ देख लीजिए।
Can you hear, can you hear, can you hear my voice? Coming through, coming through, coming through the noise. I'm floating through outer space. I'm lost and I can't.
Hello friend तो welcome back to my YouTube channel Himachali mom studio. शाम के बजे हैं पूरे साढ़े आठ और मैं इस टाइम आ चुकी हूँ अपने घर के पास। जैसे कि मैंने आप लोगों के साथ जो है ट्वेंटी फाइव की शाम के बाद जब मेरे हस्बैंड और मेरे मम्मी चले गए थे वो शेयर किया। उसके बाद जो है हम सो गए थे। फिर थोड़ा बहुत जितना भी काम रहता है एडिटिंग वगैरह मैंने वो कर दी थी। आज दिन का मैंने वो ज़्यादा शेयर नहीं किया है। रौनक के आज हेयर कट किए वो मैंने आप लोगों के साथ शेयर किए। इलेवन को दिसंबर में मुझे ईमेल आ गया था वाई टी स्टूडियो यूट्यूब का कि आपकी जो है पेमेंट तैयार है और इस महीने आपको जो है पेमेंट मिल जाएगी। तो मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहती थी, लेकिन मैं आपको तभी बताना चाहती थी जब मेरे अकाउंट में वो पैसे आ जाने थे। तो मेरी जो है यूट्यूब से इनकम आ चुकी है और मैं आप लोगों के साथ आज शेयर करूँगी कि यूट्यूब पे मेरी जर्नी कैसी थी और क्या था, कैसे किया, किसकी हेल्प से किया, किसने साथ दिया और जो जो भी रहता है वो सब कुछ शॉर्टली मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। तो सबसे पहले बात आती है यूट्यूब पे इनकम भी बताऊँगी कि कितने आए मेरे अकाउंट में पैसे। बात है 28 मार्च की। 28 मार्च को मैंने जो है अपनी फ़र्स्ट वीडियो अपलोड की थी यूट्यूब पे। जो फ़र्स्ट वीडियो डाली थी उसमें साउंड क्वालिटी उतनी अच्छी नहीं थी। सो माइक मैं तब भी यूज़ नहीं करती थी, अब भी यूज़ नहीं करती हूँ। फ़र्क सिर्फ़ इतना था, उसमें जो परसेंटेज रहती है वॉल्यूम की वो मैं फिफ्टी कर देती थी, क्योंकि मैंने यूट्यूब से ही सीखा था कि उसको फिफ्टी पे रखते हैं। बल्कि मुझे बाद में बाद में मुझे लगा कि वो हंड्रेड परसेंट हाई रख के ही सही रहता है, किसी के फ़ोन में जो है स्लो से भी सुनाई देता है। तो चलिए बात रही ये दो तीन वीडियो जो है मेरी बहुत ज़्यादा स्लो साउंड इसीलिए आई है। माइक का यूज़ मैंने ना किया, ना मेरे पास माइक है। तो 28 को जब मैंने अपनी फ़र्स्ट वीडियो अपलोड की, उस टाइम जो है मेरे सब्सक्राइबर थे 16 उनमें से मेरे दो तीन जो है मेरी बहनें हैं, दो तीन कज़न सिस्टर और मेरे फ्रेंड सर्कल जो भी थोड़ा बहुत मेरा ज़्यादा फ्रेंड सर्कल भी नहीं है क्योंकि एक हाउस वाइफ हूँ, अब बिज़ी हो जाते हैं, जो फ्रेंड्स थे भी उनसे भी <laughs> दूर दूर तक अब ज़्यादा वास्ता रहा नहीं है। तो चलिए फ्रेंड्स, मैं बताती हूँ आपको यूट्यूब की अपनी जर्नी मैं यहाँ पे क्यों आई, कैसे आई, किससे इंस्पायर्ड हुई। तो बात उन दिनों की है जब मैं झाकड़ी में दिन को स्टिचिंग करती थी, क्योंकि मेरे पास स्टिचिंग का थोड़ा बहुत रहता था और बेटे को जैसे स्कूल से लाना जाना होता था,
आ, स्कूल से वो काम रहता था। तो बहुत ज़्यादा काम होता है देखा जाए ये भी और उसके साथ साथ स्टिचिंग करती थी। तो मैं स्टिचिंग यूट्यूब से ही सीखती थी। यूट्यूब से देखते देखते एक दिन एक अचानक से ही मेरे सामने इंडियन मॉम स्टूडियो का जो है वीडियो आ गया था। मैंने वो देखा फिर मैं देखती गई फिर मुझे अच्छा लगा उनका। तो उसके बाद आया मेरे पास, जब हम एक का व्लॉग देखते हैं तो आते जाते हैं कईयों के व्लॉग्स। उसके बाद राधिका रियल व्लॉग का आया, मुझे वो भी अच्छा लगा। फिर उसके बाद मैंने कईयों के देखे, जैसे हमारी मधु ठाकुर जी और पूजा का भी देखा था मैंने, मोनिका जी का भी देखा था, और भी बहुत सारे थे मुझे याद नहीं आ रहे हैं। उसके बारे में देखा कि इसमें तो मतलब कि काफ़ी अच्छा लगा मुझे, ठीक लगा मुझे ये काम, मज़ा आने लगा मुझे देखने में और अच्छा लगने लगा। फिर मुझे लगा कि ये काम मैं भी कर सकती हूँ, तो मैंने हस्बैंड को बोल दिया था। तो अक्टूबर में शुरू कर रही थी, मैं सोच रही थी, लेकिन वही फिर बिज़ी हो जाती थी, नहीं कर पाई। उसके बाद जो है फिर मैंने सोचा रौनक के जब मार्च में पेपर हो जाएंगे उसके बाद करूँगी। मार्च में जो है ना उन्नीस मार्च को रौनक के पेपर ख़त्म हो गए थे 2020 में अभी, और हम आए थे घर। उतने में लॉकडाउन लग गया। लॉकडाउन के लगने के बाद मैं पूरी तरह से ही मतलब कि हो गई थी, एक हिसाब से बोल सकते हैं फ्री हो गई थी, क्योंकि यहाँ पे ज़्यादा काम नहीं होता है। सास भी मेरे बहुत अच्छे हैं, काम ऐसे नहीं करते हैं कि मुझे ही करना पड़ता है, थोड़ा बहुत रहता है घर का सिंपल सा काम, वो हो जाता है मिल बांट के जल्दी से। तो मैंने अपनी फ़र्स्ट जो है वीडियो अपलोड कर दी। उस टाइम बहुत कम व्यूज़ मिलते थे, क्योंकि शुरू में नहीं मिलते हैं व्यूज़, बस धीरे धीरे करके दस पाँच कभी पंद्रह बीस पच्चीस ऐसे ही मिलते गए। तो एक दो महीने तक मैंने तीसरे चौथे दिन बस ऐसे ही डालती गई वीडियो थोड़े बहुत। तो उसके बाद जैसे ही मैंने मैं यहाँ से झाकड़ी गई, क्योंकि यहाँ पे फिर मैं ऐसे ही डालती थी, कभी डालती थी कभी नहीं भी डालती थी। तो झाकड़ी जाके मैंने प्रॉपर ब्लॉग डालना शुरू कर दिया। फिर दो ढाई सौ व्यूज़ मुझे आने लगे, धीरे धीरे तीन सौ चार सौ पाँच सौ, और इस तरह से एक वीडियो जो है मेरी दो वीडियो दो वीडियो पे मेरे अच्छे खासे व्यूज़ आ गए थे। तो ज़्यादा तो नहीं आए थे, बस थोड़े बहुत आए थे। फिर झाकड़ी से मैं जब वापस आई, उसके बाद जो मेरे माई के व्लॉग्स और यहाँ के आ, सारे व्लॉग्स मिला के थोड़े बहुत चलने लगे, क्योंकि मुझे वॉच टाइम बहुत आ रहा था, सब्सक्राइबर उतने नहीं थे लेकिन वॉच टाइम मेरा बढ़ रहा था। तो इसके लिए जो माइलस्टोन रहता ही है यूट्यूब के लिए, एक हज़ार सब्सक्राइबर और चार हज़ार घंटे वॉच टाइम, दोनों ही बहुत बड़ी बात होती है। तो मेरे जो है सब्सक्राइबर और वॉच टाइम दोनों ही पूरे पूरे साथ हुए। कईयों के जो है सब्सक्राइबर दो तीन महीने में ही पूरे हो जाते हैं, लेकिन मेरे साथ ऐसा नहीं था। मेरे जो है हज़ार सब्सक्राइबर भी सितंबर में पूरे हुए और वॉच टाइम भी मेरा सितंबर के एंड में ही पूरा हुआ। तीन अक्टूबर को हुआ था मेरा वॉच टाइम और आ, वो सब्सक्राइबर पूरे। तो मुझे यूट्यूब ने ईमेल कर दिया था तीन अक्टूबर को। फिर मोनेटाइजेशन के लिए फिर हम अप्लाई कर सकते हैं। मैंने हस्बैंड को कॉल कर दिया। तो होता है ना, फिर मेरे पास इतना टाइम भी नहीं होता है। फिर हस्बैंड मेरी हेल्प करने आ गए थे और उन्होंने वो भी मैंने आप लोगों के साथ फिर शेयर किया था किस तरह से फिर हस्बैंड आए थे और उन्होंने जो मेरा एडसेंस के लिए अप्लाई कर दिया था। तो तीन अक्टूबर को मेरा जो है चैनल का माइलस्टोन मेरा पूरा हो गया था, जो शर्तें रहती है यूट्यूब के हिसाब से और जैसे जो भी रहता है तो मोनोटाइजेशन के लिए मेरा उन्होंने भेज दिया था। छः को मेरा मोनोटाइज होके चैनल आ गया था और उसके बाद जो है मेरे चैनल पे जो है एड्स ऐड लगनी शुरू हो गई थी। छः के बाद मेरी जो है अक्टूबर और नवंबर में, उसके बाद भी हमें ना दस डॉलर बनाने पड़ते हैं पहले पिन लाने के लिए और दस डॉलर मेरे जो है दस दिन में ही बन गए थे, दस या नौ दिन में बन गए थे। उसके बाद मैंने एडसेंस के लिए, वो पिन के लिए भी अप्लाई कर दिया था। तो मेरा पिन जो है दस ग्यारह दिन में पिन भी आ गया था और अब करने थे मुझे अपने हंड्रेड डॉलर पूरे। तो दो महीने में मेरे हंड्रेड डॉलर पूरे हो गए थे मतलब कि अक्टूबर छः के बाद और नवंबर में, अक्टूबर नवंबर में मेरे हंड्रेड डॉलर पूरे हो गए थे। और दो महीने की ही मेरी पेमेंट आई है और मेरी पेमेंट आई है। उसके बाद भी हमें फिर वो पिन एंटर करना पड़ता है, फिर उसके बाद वहाँ से जो है हमें देते हैं एक स्विफ्ट कोड देते हैं बैंक से। और मैं यहाँ पे thank you पहले तो मैं बाकी मैं सबको बताऊंगी जिस जिसने मेरी हेल्प की है, पर यहाँ पे बैंक वालों ने भी मेरी बहुत हेल्प की। पैसे वगैरह का कुछ चेंज करने का, जैसे डॉलर का बाहर की करेंसी का रहता ही है ना, उस तरह से होता है, लेकिन यहाँ से बहुत अच्छे से कॉपरेट किया और एकदम से ही कुछ ज़्यादा सवाल जवाब नहीं किए और हमें पिन दे दिया। और उसके बाद बारी आती है फिर पेमेंट की, तो 11 तारीख को दिसंबर में मुझे ईमेल आ गया था कि आपकी जो है हंड्रेड डॉलर पूरे हो गए हैं और जुड़ चुके हैं, दो महीने की आपको जो है अभी सैलरी आएगी। तो तभी मैं शेयर नहीं किया क्योंकि तब जो है अकाउंट में नहीं आए थे। ट्वेंटी फोर को आ गए थे, मेरा व्लॉग बन गया था। फिर ट्वेंटी फिफ्थ का भी मेरा व्लॉग बन गया था, तो मैं आज इसीलिए शेयर किया और मैंने कोई वीडियो बना ही नहीं। जब वीडियो बन जाती है फिर लगता है कि चलिए आज के आज ही शेयर कर देती हूँ, क्योंकि मैं पिछली या दो दिन पहले की वीडियो वगैरह आप लोगों के साथ ऐसा हुआ ही नहीं होगा, एक बार किया था सिर्फ मैंने। मैं आपको डेली के ही वीडियोज़ जो है अपलोड करती हूँ। तो मेरी जो है पेमेंट आ चुकी है ट्वेंटी फोर को और कितने डॉलर आए दो महीने में मेरे बने थे, क्योंकि शुरू में है ज़्यादा नहीं बनते हैं, वन फोर्टी डॉलर बन के आए थे मेरी और कन्वर्ट होके आप खुद ही लगा सकते हो आइडिया, अमेरिकन डॉलर जो होता है इंडियन करेंसी में आप उसको चेंज करके तो उतनी पेमेंट आई है मेरी। और रही बात मेरी पेमेंट का, तो मैंने उसका क्या किया है, तो मैंने अभी तक वो विड्रॉ नहीं किए हैं और विड्रॉ करूंगी फिर बताऊंगी आप लोगों को मैंने उस पेमेंट का क्या किया है। मैंने यूट्यूब चैनल शुरू किया था ना, मैं दो साल लेके चली थी, क्योंकि अब जो है यूट्यूब पे वीडियो चैनल मोनोटाइजेशन वगैरह करने का ना वो बहुत है, क्योंकि हमारे जो व्यूअर्स है ना बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट है, बहुत ज़्यादा। तो कुछ भी यूट्यूब पे अपलोड करने से जो है हमारे वॉच टाइम नहीं आता है, वो रियल देखते हैं। तो मैं दो साल लेके चली थी, मैंने बोला कि दो साल तक मैं ट्राई करूँगी यूट्यूब पे। मेरे थोड़े बहुत जो सब्सक्राइबर अभी हुए हैं चार हज़ार नौ सौ पंद्रह मेरे सब्सक्राइबर अभी इस टाइम है।
हाँ मतलब कि पाँच पाँच हज़ार होने वाले हैं। तो मेरे लिए पाँच हज़ार सब्सक्राइबर ना बहुत बड़ी बात है, बहुत ज़्यादा बड़ी, क्योंकि हंड्रेड सब्सक्राइबर पूरे करने में भी मेरे दो महीने लग गए थे और चार महीने के बाद मेरे पाँच सौ सब्सक्राइबर हुए थे। पाँच सौ से लेकर फिर थोड़े थोड़े आगे बढ़ते बढ़ते मेरे इतने हो गए हैं कि हज़ार मेरे जो है छः महीने में पूरे हुए। तो कोई आसान बात नहीं है एक एक सब्सक्राइबर जुड़ना हमारे लिए बहुत कीमती होता है। और मैं धन्यवाद करना चाहूँगी मेरे सभी प्यारे प्यारे सब्सक्राइबर्स का, जिन्होंने मुझे मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया है और मेरे वीडियोस को वॉच करते हैं। अभी भी मेरे साथ जो भी हैं, मैं सोचती हूँ कई बार कि थक जाते हैं क्योंकि यूट्यूब पे वीडियो अपलोड करना भी बहुत बड़ा टास्क रहता है। एक दो घंटा हमारे एडिटिंग में लग जाते हैं, उसके बाद वीडियो अपलोड करने में भी बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है, कई बार एक दो घंटे लग जाते हैं और उसके बाद फिर कमेंट के रिप्लाई और जो मुझे कमेंट करते हैं ना, मैं उनका भी बहुत ज़्यादा धन्यवाद करना चाहूँगी दिल से। मुझे बहुत अच्छा लगता है कमेंट्स पढ़ना तो मुझे इतना अच्छा लगता है ना कि शाम को मैं एडिटिंग से पहले कमेंट्स पढ़ती हूँ और उनके रिप्लाई देती हूँ। मेरा यही रहता है कि नहीं, जो मुझे कमेंट्स दे रहे हैं, मुझे अपना कीमती टाइम दे रहे हैं, उनको मुझे थैंक यू बोलना ही बोलना है। और मैं यहाँ पे थैंक यू बोलना चाहूँगी अपने सास ससुर का। मेरे सास ससुर जो हैं बहुत ज़्यादा ही अच्छे हैं। मुझे ना हर चीज़ में अप्रिशिएट करते हैं। मुझे पूछने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती है। हर चीज़ में मेरे लिए वो खड़े रहते हैं और हस्बैंड का तो चलो बहुत ज़्यादा सहयोग है। वो <laughs> जब मैं कई बार सोचती हूँ कि रहने देती हूँ क्योंकि अभी इस वो पे भी नहीं हूँ कि बहुत ज़्यादा है। जो भी है, जैसा भी है, वो मुझे हमेशा ही बोलते हैं। मैं कई बार सोचती हूँ कि वीडियो नहीं डालूँ तो वो एकदम से बोलते थे, नहीं, कुछ तो डालना ही है क्योंकि जितने भी आप लोग आपके जो वीडियो देख रहे हैं, वो दिल से देख रहे हैं तो उनके साथ फेथफुल रहना है। अब यहाँ से आगे भी मैं अपनी जर्नी जो है स्टार्ट रखूँगी, कोशिश करूँगी वीडियो हमेशा डालती जाऊँगी। कई बार बीच में हो जाता है वीडियोज़ नहीं आती है तो थोड़ा लगता है, लेकिन मुझे वीडियोस अपलोड करते ही रहना है। बाकी रही बात नेगेटिव कमेंट की, ज़्यादा नेगेटिव कमेंट नहीं आए, दो, दो या तीन नेगेटिव कमेंट्स मुझे आज तक मिले हैं जो मुझे हर्ट किए, बुरे लगे, लेकिन मैं उसकी बात यहाँ नहीं करूँगी, उससे मुझे फ़र्क नहीं पड़ता है। तब पड़ता था शुरू शुरू में, अब तो मैं चाहती हूँ कि नेगेटिव कमेंट्स आए, मैं देखूँ कि लोगों को कितनी भड़ास यहाँ पे निकालनी है <laughs> और अच्छा लगता है। अब जितना मतलब कि आदमी आगे जाएगा ना, उतने ही नेगेटिव कमेंट्स भी आएँगे और नेगेटिव कमेंट्स शायद आते भी अपनों के ही हैं, दूसरा कोई भी नहीं करता है। मुझे बहुत ज़्यादा सपोर्ट कर रहे हैं बाहर से भी, पर्टिकुलर एक इंसान का नाम नहीं लूँगी क्योंकि फिर अच्छा नहीं लगेगा, लेकिन जो जो मुझे कमेंट्स करते हैं ना, उनके लिए हमेशा ही रिस्पेक्ट है। मेरे अपनों में से भी बहुत लोगों ने मेरी हेल्प की है और मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेट किया है। मैं उनके लिए भी सच्ची मैं दिल से बहुत ही ज़्यादा थैंक यू बोलना चाहूँगी। और अपनी यूट्यूब की इस जर्नी को भी मैं ऐसे ही चला के रखूँगी। और मेरे मम्मी पापा की बात आती है फिर, मम्मी पापा भी बहुत ज़्यादा सपोर्ट करते हैं, बुआ जी भी बहुत सपोर्ट करते हैं, बहनें बहुत सपोर्ट करती हैं, सब ज़्यादा बहुत ही सपोर्ट करते हैं। और मेरा बेटा भी मुझे बहुत ज़्यादा सपोर्ट करता है और बाकी क्या बोलूँ मैं, आप लोगों का दिल से धन्यवाद जिन्होंने मेरी इतनी सारी बकवास सुन ली। और चलिए फिर इस वीडियो का करती हूँ मैं अब यहीं पे ही एंड। आगे भी मेरे साथ ऐसे ही बने रहिएगा। आज अगर मेरे साथ हज़ार, बारह सौ, पंद्रह सौ लोग हैं तो मुझे विश्वास है आने वाले टाइम में मेरे साथ और आ, लोग जुड़े हैं, जुड़ेंगे। जितने भी जुड़े हैं उतने के लिए भी मैं बहुत ज़्यादा मतलब कि उस भगवान का धन्यवाद करती हूँ। Thank you. क्योंकि बहुत से जो हैं ऐसे यूट्यूबर हैं जो बहुत मेहनत करते हैं। मुझे पता है मेरे साथ भी जो है तो वो इस मुकाम पे जहाँ मैं पहुँची हूँ यहाँ पे भी अभी नहीं पहुँच पाए और मैं उन लोगों को बस इतना ही बोलते जाऊँगी कि आप ना अपनी वीडियो जो है रेगुलर डालते जाइए। यूट्यूब पे जो है बाकी कुछ भी काम नहीं आएगा, कोई भी लॉजिक यहाँ पे मुझे नहीं पता कि कुछ काम आएगा, क्योंकि मैंने ना ही किसी को अपने वीडियोस जो है शेयर किए, मैंने खुद से कभी भी अपने लिंक भी शेयर नहीं किए। तो यहाँ पे जो होता है रेगुलर वीडियो डालना ही मायने रखता है, तो मुझे ये लगता है। बाकी मुझे ज़्यादा नॉलेज नहीं है, बाकी मेरे लिए खड़े हैं मेरे हस्बैंड। जब भी मुझे कुछ प्रॉब्लम आती है तो रात बेरात में उनको जब पास होते हैं तब तो साथ होते हैं, यहाँ होते हैं तो उनको एकदम से ही कॉल कर देती हूँ, ऐसा हो गया वैसा हो गया, और वो मेरे लिए हमेशा खड़े रहते हैं। तो thank you उनको भी, और thank you मेरी पूरी फैमिली को, और thank you मेरे सब सब्सक्राइबर को जो मुझे अपना कीमती समय देते हैं। Thank you so much. मिलूंगी कल फिर एक नए व्लॉग में। मेरी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए होंगे सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा, और बेल बटन को दबाना तो बिल्कुल ना भूलिएगा। अगर आप बेल बटन को दबाते हैं, उस पर ऑल पे क्लिक करते हैं तो मेरी आने वाली जैसे ही मैं वीडियो यहाँ से अपलोड करूँगी आपको नोटिफिकेशन आ जाएगी। मिलूंगी फिर एक नए वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care, stay safe, stay home, thank you.